Hello everyone, myself Saurabh from IIT BHU.
Hi everyone, myself Deepak from IIT BHU.
Same same.
Same same.
अच्छा, तो यार आज का जो सेशन है वो देखने के लिए अगर आप किसी कार्य में व्यस्त हो और आप सोच रहे हो बस ऐसे ही Saurabh Deepak भैया की वीडियो ऐसे ही देख लेंगे काम हो जाएगा, तो कृपया करके मोबाइल बंद कर दीजिए। क्योंकि सेशन देखने का मतलब यह है, क्योंकि हम लोग बार बार आपको ये कह रहे हैं कि सेशन स्ट्रेटेजी वाला सेशन नहीं है, हम हर एक एक छोटे से छोटी पॉइंट इस बार बता इसलिए रहे हैं, आप विगत देख रहे होगे सात दिनों से, ताकि आपके एग्जाम में अच्छा नंबर आए। आज मैं Deepak भैया के साथ आया हूं जिनका अप्रॉक्स अप्रॉक्स रैंक चौबीस नब्बे के आसपास था, कह सकते हो पच्चीस सौ, और करेंटली ये एडोबी में प्लेस्ड हैं अच्छे खासे सैलरी पे, और आप वो आई I T blog वाले चैनल पे देखे होंगे। और ये मेरे मेंटोर भी हैं, आप लोग को पता होगा कि मुझसे सीनियर हैं। तो भाई आज हम लोगों ने एक सेशन रखा कि भाई लास्ट में आज हो गया चौबीस तारीख एंड हो रहा है, चौबीस पच्चीस, उसके बाद छब्बीस से आपके पेपर स्टार्ट है। कुछ बच्चों के छब्बीस के हैं, कुछ अट्ठाईस, इकतीस, एक या दो। तो ऐसे में इस मॉक टेस्ट को दिया कैसे जाए, क्योंकि Deepak भैया आपको भी पता है मॉक टेस्ट सब बच्चा दे रहा है,
हाँ, और इम्पोर्टेंट भी है, लास्ट टाइम में तो यही करना चाहिए। अब अगर तुम लोग जाके क्वेश्चन लगाने लगे कि यार यार ये टॉपिक अभी ख़त्म नहीं हुआ, इसको मैं पूरा कर लेता हूँ, तो फिर यार that will not work, वो वर्थ it नहीं है।
बिल्कुल वर्थ it नहीं। मैं एक ही चीज बताया इन लोग को कि भाई अगर आपके टिप पर फॉर्मूला है और आपने क्वेश्चन लगाने का निंजा टेक्निक अपने दिमाग में डाल लिया।
हम्म हम्म
अब मैं Deepak भैया से एक सवाल, आज भी Deepak भैया के पास इतनी हिम्मत है कि तीन चार साल ये टीचिंग फील्ड को छोड़े हुए भी सिक्सटी परसेंट एरिडो ऐसे ही सॉल्व करते हैं। मेरे कोई डाउट आता है मैं इन्हें भेजता हूँ। Deepak भैया वो जो मॉक लगाते हैं बच्चे, तो जनरली होता क्या है, जैसे मैं भी हूँ, जब मैं भी पढ़ता था तो मेरे साथ भी ये था कि प्रश्न तो हम लगा रहे हैं, लेकिन जब नए प्रश्न आ जाते हैं तो इंस्टेंटेनियस जो एक्शन लेना होता है कि क्या करना है वो कैसे डेवलप हो मॉक लगाने से।
हम्म हम्म। अ, देखो यार, सबसे पहले हमें ये सोचना होगा, देखो हम लोग मॉक भले देते हैं, खास करके इस लास्ट टाइम में एक दिमाग में बहुत प्रेशर होता है कि नहीं यार मुझे मॉक लगाना है, अच्छा मेरा 200 में से या 300 में से बस 150 नंबर ही आ पाए, तो बहुत ही डिमोटिवेटिंग फे, फेज होता है।
हम्म
मैं एक बार एक चीज़ हमेशा नोटिस किया हूँ Saurabh, कि जो मॉक टेस्ट होते हैं ना, ये थोड़ा सा हार्ड होते हैं इन कंपेरिजन टू जो हमारा एक्चुअल एग्जाम होता है।
हम्म
तो ये तुम्हारा मॉक टेस्ट सीखने के लिए है।
बिल्कुल बिल्कुल
मैं अपनी बात बताता हूँ, तो 2016 में जब मैं प्रिपरेशन करता था तो लास्ट टाइम में, लास्ट इवन वन मंथ में मैं सिर्फ मॉक टेस्ट पे ही फोकस किया था। वो टेस्ट ड्राइव आती थी ना, टेस्ट ड्राइव आती थी अरिहंत की, हाँ हाँ, तो मैं वो जो है डेली जो है उससे प्रैक्टिस करता था।
बता चुका हूँ मैं, बता चुका हूँ।
और सबसे बढ़िया तरीका ये है मॉक टेस्ट के लिए कि यार आप लोग ना सिर्फ क्वेश्चन ना लगाओ, सिर्फ अपने आप को वहाँ पे इवेल्युएट मत करो, तुम्हारा मेन पर्पज है सीखना, तो उसको लगाओ। जो भी क्वेश्चन तुम्हें नहीं आ रहा है फिर जाके तुम उसमें ट्राई करो। जो भी क्वेश्चन, let us suppose तुम कोई बाइनोमियल थ्योरम कर रहे हो और ये तुम्हें वो क्वेश्चन पर्टिकुलर नहीं आया, तो इसका मतलब ये नहीं कि अरे यार चलो ठीक है मेरे तो 300 में से 200 नंबर आ गए हैं, बाकी छोड़ो जाने दो, हमारा वहाँ भी अच्छा परफॉर्म कर लेंगे, अगले टेस्ट पे जंप करते हैं। तो ये कभी नहीं वर्क करेगा अगर तुम, हाँ
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि टेस्ट अगर हम लगा रहे हैं तो उसके तीस के तीस प्रश्न अगर किसी सेक्शन के हैं तो हम, हमें आज हो नहीं रहा है उसको भी हम सीख के आगे बढ़े, क्योंकि हमें पता नहीं है एग्जाम में क्या आएगा।
जी हम्म। हाँ इवन हाँ और सर मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अगर इवन जो क्वेश्चन तुम्हें आ भी रहा है ना उसका भी तुम सॉल्यूशन देखो।
हाँ,
तो ऐसा नहीं है कि अच्छा हम मुझे आ गया मैं इसको स्किप कर देता हूँ, नहीं, फटाक से यार एक मिनट लगेगा उसको सॉल्यूशन देखने में। मे भी हो सकता है बुक में किसी और तरीके से किया हो और हाँ एक नया टेक्निक तुम्हें पता हो जाए और एग्जाम में वो जल्दी हो जाए।
एक नया टेक्निक जनरेट हो
तो जो एग्जाम होता है this is ये जो JEE Main है हमारा ना, इसमें देखो तुम्हारे पास टाइम की थोड़ी कमी रहेगी, तो जितना जल्दी तुम टाइम कर सकोगे, जितना अच्छी टेक्निक लगा सकोगे, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो I will suggest यार देखो एग्जाम तो ज़्यादा हार्ड तो है नहीं, ईजी ही है, लेकिन तुम्हें क्या करना है, तुम्हें सारे जो हमारा फार्मूलाज होते हैं वो तुम्हारे टिप पे होना चाहिए। कोई फार्मूला तुम्हें आना आते रहना चाहिए, ये नहीं कि वहाँ बैठ के डिराइव कर रहे हो, और क्यों डिराइव कर रहे हो क्योंकि तुम भूल गए थे, तो ऐसा चीज़ नहीं करना है तुम्हें।
वो, वो फिर आपकी देखो इसी वजह से आपकी रैंक पीछे जाएगी। यही वजह है ना कि आप लोग कहते हो कि भैया मैं चौदह घंटे पढ़ता था, मैं सोलह घंटे पढ़ता था।
हम्म।
देखिए कहीं ना कहीं Deepak भैया JEE Main का जो एग्ज़ाम है वो एडवांस से हार्ड है, मैं जहाँ तक रही।
हाँ यार <laughs> मैं टाइम के हिसाब से देखूँ अगर ये टाइम बाउंड होता है।
हाँ, और दूसरी इसमें हलचल बड़ी होती है, हलचल बड़ी है कि भाई अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद रहेगा तो आप कितने रैंक से पीछे हो जाओगे आपको नहीं पता चलेगा।
हाँ हाँ ये तो है। हाँ।
अब देखिए मॉक टेस्ट करने का Deepak भैया का एक बहुत अच्छा तरीका भी था, कॉपी पे लिखना, उसको Deepak भैया आप बता दीजिए, फिर वीडियो को एंड करेंगे अपन कि मॉक टेस्ट देते समय किस तरह हमें अपनी एक सेपरेट कॉपी, आप लोग को मैं पहले ही बताया था, इन्हीं का प्लान था वो जो मैं खुद किया, इन्होंने किया, वो प्लान आज आपसे डिस्कस करेंगे एक सेपरेट कॉपी पे किस तरह आपको जो सवाल नहीं आ रहा उसका क्या करना है, प्लीज बताइए।
अ, देखो यार ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है, बट मैं फिर से वही कहूँगा कि ये तुम्हारा एक सेपरेट कॉपी होना चाहिए मॉक टेस्ट के लिए, और फिर उसके बाद तुम अपना question wise like first question कर रहे हो फिर उसको नोट डाउन करो। ज़्यादा तुम्हें टाइम नहीं देना है कि एक क्वेश्चन में तुम ज़्यादा टाइम दे रहे हो, लेकिन फटाक जो भी तुम्हारे फाइंडिंग्स हैं उसको वहाँ पर नोट डाउन कर लो, क्योंकि इस टाइम पे लास्ट टाइम इवन एक दो दिन बाद, अभी तो फिलहाल टाइम कम बचा हुआ है, तो अभी तो तुम्हें बस एक जो है रनिंग मोड में रहना है, चीज़ें जल्दी से ज़्यादा सॉल्व करना है, ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करना है।
बस सिंपली क्या करना है आपको मैं बताता हूँ, आपको एक, एक तरीका समझा देता हूँ जैसे हम लोगों ने किया था।
हम्म।
बेसिकली जैसे हम लोग के समय Deepak भैया के समय या मेरे समय हम लोग को कंबाइंड टेस्ट करके हम लोग को वो मिलता था, पेपर मिलता था, ऑनलाइन नहीं था, तो हम हाँ ऑफलाइन था, तो हम लोग पेपर पे ही जैसे पहला सवाल है ठीक आ रहा है इसी पे बनाए, नीचे स्पेस फॉर रफ वर्क दिया रहता था, तो जैसे Deepak भैया ही हैं बनाते थे, आता था टिक मार के आगे।
हम्म, उस टाइम पे ऑफलाइन था यार। हम्म।
दूसरा सवाल मान लीजिए Deepak भैया बनाया, इसको भी इन्होंने टिक मार दिया, पर जब सोल्यूशन आया तो मान लीजिए इनको पता चले ये वाला सवाल गलत था, ये आ जाता था यार अपने कॉपी पे। और ऐसा नहीं कि हम लोग राइटिंग बैठाते थे,
नहीं यार इसमें तो तुम्हें बस चीज़ सीखनी है।
अपने दिमाग में रखना। जैसे ये हो गया, आपका कॉपी है यार, ये आपका टेस्ट है, अरे यार ये वाला नहीं आया, लिख लो सेकंड वाले में ईएमआई का, ईएमआई का ये दिक्कत है।
हाँ हाँ। फटा हाँ फटाक से लिखो और तुरंत आगे बढ़ जाओ, ठीक है। तुम्हें को, हाँ तुम्हें कोई नोट्स नहीं बनाना है कि अच्छे से लिखना है, नहीं। इसमें टाइम यार फिर से कह रहे हैं कि मैक्सिमम प्रॉब्लम सॉल्व करो इस टाइम पे यार, जितना कर सकते हो उतना करो और भगा के मत करो। एक अगर अगर तुम थर्टी क्वेश्चन का या फिर let us suppose तुमने सेवेंटी फाइव क्वेश्चन को कोई मॉक टेस्ट दिया है, तो मैं अगर तुमसे उसके बाद जब तुम पूरा सॉल्व कर लो और सॉल्यूशन देख लो, कोई भी क्वेश्चन पूछो तो तुम्हें आना चाहिए, ठीक है।
एग्जैक्टली। और हम लोग बिल्कुल ये नहीं कर रहे हैं दोस्तों कि आपको पचहत्तर क्वेश्चन का लाभ मिलेगा। देखिए होता क्या है, आजकल के समय में आपको बहुत ज्ञानी लोग मिलेंगे जो कहेंगे एक दिन में तू हजार प्रॉब्लम सॉल्व कर, सौ कर। भाई अगर मैं बोल रहा हूँ Deepak भैया, मैं सुबह बैठा, मुझे एक टॉपलिंग का सवाल दिख गया पेपर में, और टॉपलिंग मुझे आता ही नहीं था मान लीजिए,
हाँ हाँ
तो मेरी ईमानदारी कब काम आएगी? जब अगले इस टॉपलिंग को मैं किताब में से देखा, सीखा, टॉपिक देखा, सब कुछ किया, और मेरी ईमानदारी या मेरा लेवल कैसे अप होगा जब अगला टेस्ट में लगाऊंगा टॉपलिंग का कोई सवाल मुझसे छूटे ना।
जी एग्जैक्टली। ये नहीं कि हमने बस लगा लिया उसके बाद मार्क्स हमने जो है उसको जो है इवेलुएट किया और लगा कि चलो ठीक है, हाँ फिर आया फिर नहीं किया, तो ये सब चीज़ें तुम्हें नहीं करना है।
अगले पेपर में फिर आया नहीं कर पाया।
ओवरऑल हम लोग तुम्हें ये कंक्लूड बस ये करना चाहते हैं कि लास्ट टाइम है, जम के पढ़ाई करो और जो ये मॉक टेस्ट वगैरह है जैसे Saurabh ने बताया तुम्हें, ठीक है, इसको फॉलो करो, सारी चीज़ें लगाओ, जल्दी लगाओ और कोई चीज़ें छोड़ो मत। जो भी टेक्निक है, मैं भी हो सकता है नया टेक्निक तुम्हें पता चले। अभी तो फिलहाल तुम लोग JEE मेंस दे रहे हो, JEE एडवांस देने जाओगे तो फिर तुम्हें जो है लाइक वहाँ भी यही सब फिर से मॉक टेस्ट ही लगाना पड़ेगा। इवन जो टू मंथ्स होते हैं तो उसमें तुम्हें मैं तो सजेस्ट करूँगा कि हर दिन मॉक टेस्ट लगाओ।
इवन अपना एडवांस का कोर्स भी आपने देखा होगा Deepak भैया, बिल्कुल इसी पे बेस्ड है।
हाँ हाँ सेम कोर्स है।
सवालें आपको जैसे होता है कि आपने खूब बढ़िया सा तलवार चमका लिया, आप प्रैक्टिस कर ही नहीं रहे हो।
हाँ हाँ
अब रानी लक्ष्मीबाई भी थी क्या जी, एक ही दिन में चली गई थी लड़ाई करने। अरे भैया प्रैक्टिस करना पड़ता है ना अपने आप को। आप जितने लोगों के साथ लड़ रही हैं वो उतना ही उनको अनुभव हो रहा है कौन कहाँ से तलवार चला सकता है। तो आप भी जितना प्रॉब्लम कर रहे हो उस प्रॉब्लम के तह तक जाओ यार। देखो अगर आपको रोलिंग मोशन का ही सवाल आएगा दोस्तों ना, अगर आप चाहोगे तो एक ही मॉक दोगे और उसी एक ही मॉक में पूरी दुनिया का ज्ञान ले लोगे। रोलिंग मोशन का सवाल आया, नहीं आ रहा है तुमको, किताब खोलो, रोलिंग मोशन में pure, impure, perfect, imperfect, ICAR किस पॉइंट से जा रहा है, कहाँ कहाँ है, किस तरह की टॉपलिंग है, रोलिंग में टॉपलिंग कैसे घुस रही है, रोलिंग मोशन को कैसे समझे, कंबाइंड को कैसे समझे, किसी जनरल पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगा, एक्सेलरेशन क्या होगा, एक पूरा का पूरा टाइम पीरियड में कितना दूरी जाएगा, किस तरीके का पाथ फॉलो करेगा, दुनिया भर का ज्ञान तुम सिर्फ एक टॉपिक से उठा सकते हो। ये सवाल इस बार बहुत बार आया था, अगर तुम चाहते तो ये रोलिंग मोशन के अंदर पूरी इतिहास इसकी समाई हुई है, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी सबका।
बस यार इतना जान जाओ ना कि सीखने की एक ललक होनी चाहिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है। मार्क्स से ज़्यादा अगर तुम चाहते हो, लाइक अभी Saurabh ने बताया कि मैं अभी भी रोडियो का क्वेश्चन कर सकता हूँ। यार ये कर, इसलिए कर सकता हूँ क्योंकि उस टाइम में मैंने समझा था, लाइक कोई टॉपिक है मैंने उस टॉपिक को समझा था। ऐसा नहीं है कि बस अच्छा ये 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 होता है, अच्छा ये वाला फॉर्मूला लगा के चेक कर लेते हैं होता है कि नहीं होता है, नहीं, उससे तुम्हारा काम नहीं बनता। जब तक एक सॉलिड अंडरस्टैंडिंग नहीं होती किसी भी टॉपिक का तो फिर प्रॉब्लम को सॉल्व करना यार इतना ईजी नहीं होता है।
बिल्कुल।
अगर एक बार जो एक थ्रेशोल्ड होता है ना, अगर उस थ्रेशोल्ड से तुम डक गए और तुम्हें लग रहा है यार अब तो चीज़ें सच में आसान लगने लगी, अब तो चीज़ें क्वेश्चन हो जा रहा है, तो वो चीज़ तुम्हें जाननी है।
हम्म। वो खुशी तभी आएगी यार जब आप उतना कंफर्ट जोन से बाहर निकलोगे।
हाँ हाँ यार
<laughs> ठीक है Deepak भैया, इन लोग को जाते जाते कमेंट सेक्शन में अपना टॉपिक बताना है, साथ ही में हम आपको एक सवाल भी देते जा रहे हैं जिसको आप लोग बताएंगे। कॉन्सेप्चुअल सवाल है, मान लीजिए अगर एक्सटर्नल टॉर्क जीरो है, ठीक है, एक्सटर्नल टॉर्क अगर जीरो होता है तो ऐसी सिचुएशन में क्या क्या कांस्टेंट होगा? पहला एंगुलर मोमेंटम, दूसरा एंगुलर वेलोसिटी। अब आप क्वेश्चन उसी हिसाब से बना लेना कि भैया एंगुलर होगा, वेलोसिटी नहीं होगा, या चेंज करेगा या मे बी नॉट. तुम समझ चुके हो मैं क्या पूछना चाह रहा हूँ। मेरा बात सिर्फ इतना है, एंगुलर वेलोसिटी और एंगुलर मोमेंटम में कौन सा कांस्टेंट होगा कौन सा नहीं होगा, तुम कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है।
जी सब लोग बताना यार, ठीक है, मैं भी तुम लोग का आंसर देखूंगा आज।
चलो, और कमेंट करके अपना टारगेट रोज लिखा करो, है ना, कि आज मैं क्या करने वाला हूँ, मेरा गोल क्या है।
हाँ हाँ
चलो bye bye, thank you so much.
चलो ठीक है यार, बाय।